नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करता हूं एक और नई वीडियो में। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज के क्वेश्चंस। तो आज का अपना पहला क्वेश्चन है, एफ वन स्ट्रेन नामक टीका मुर्गियों में किस रोग के उपचार के लिए लगाया जाता है? ऑप्शन है रानीखेत, बर्सल, फाउल पॉक्स या पलोरम। तो इसका राइट राइट आंसर होगा option number A, F one strain नामक टीका मुर्गियों में रानीखेत रोग के उपचार के लिए लगाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की कौन सी पशु गणना पहली डिजिटल पशु गणना थी? ऑप्शन है उन्नीसवीं, बीसवीं, सत्रहवीं या पंद्रहवीं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, बीसवीं पशु गणना भारत की पहली डिजिटल पशु गणना थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिस्कावी और पहली किस चारे की उन्नत किस्में हैं? ऑप्शन है बरसीम, जई, रिजका या गन्ना। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, मिस्कावी और पहाली बरसीम चारे की दोनों किस्में हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान के कौन से जिले में सबसे कम पशुधन पाया जाता है? ऑप्शन है बाड़मेर, नागौर, धौलपुर या झालावाड़। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, राजस्थान के धौलपुर जिले में सबसे कम पशुधन पाया जाता है। और सर्वाधिक पशुधन की बात करें तो बाड़मेर जिले में सर्वाधिक पशुधन पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पशुओं के चयन की सबसे अच्छी विधि कौन सी है? ऑप्शन है प्रोजेनी विधि, वंशावली विधि, शोरिंग विधि या व्यक्तिगत चयन विधि। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, पशुओं के चयन की सबसे अच्छी विधि प्रोजेन विधि है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से भेड़ में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? ऑप्शन है चौवन, सत्तर, साठ या पचास। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, भेड़ में गुणसूत्रों की संख्या चौवन होती है। जबकि ऊंट की बात करें तो ऊंट में गुणसूत्रों की संख्या छिहत्तर होती है। अब आपको कमेंट करके बताना है कि साठ गुणसूत्र वो किस पशु में पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मालवी नस्ल की गाय राजस्थान के कौन से जिला युग्मों में पाई जाती है? ऑप्शन ए है बीकानेर और नागौर, ऑप्शन बी है अलवर और भरतपुर, ऑप्शन सी है बाड़मेर और बालोतरा या ऑप्शन डी है बांसवाड़ा और झालावाड़। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, मालवी नस्ल की गाय राजस्थान के बांसवाड़ा और झालावाड़ जिलों में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुर्गी की श्वसन दर प्रति मिनट कितनी होती है? ऑप्शन ए है पंद्रह से तीस प्रति मिनट, ऑप्शन बी है चालीस से पचास प्रति मिनट, ऑप्शन सी है साठ से सत्तर प्रति मिनट या ऑप्शन डी है नब्बे से पिचानवे प्रति मिनट। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, मुर्गी की श्वसन दर प्रति मिनट पंद्रह से तीस प्रति मिनट होती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से ऊंट का मदकाल कितने दिन का होता है? यहाँ पर देख कर लेना ना मदकाल। ऑप्शन है चौदह दिन, बीस दिन, चौबीस दिन या सत्ताईस दिन। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, ऊंट का मदकाल चौदह दिन का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस वैज्ञानिक को पोषण का जनक कहते हैं? ऑप्शन है Antoine Lavoisier, S D Johnson, Malpighi व मेलकाय या मॉरिसन। तो इसका राइट आंसर होगा option number A, Antoine Lavoisier को पोषण का जनक कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी एक भैंस की नस्ल है? ऑप्शन है गिर, थार पारकर, जर्सी या सुरती। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, सुरती है वो एक भैंस की नस्ल है। बाकी तीनों गिर, थार पारकर और जर्सी ये तीनों गाय की नस्लें हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पशुओं में ग्रास टिटेनी रोग किस पोषक तत्व की कमी के कारण होता है? ऑप्शन है मैग्नीशियम, कैल्शियम, आयरन या गंधक। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, पशुओं में ग्रास टिटेनी रोग मैग्नीशियम तत्व की कमी के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गाय की खीस में लगभग कितने प्रतिशत प्रोटीन पाई जाती है? ऑप्शन है सत्रह प्रतिशत, बाईस प्रतिशत, सत्ताईस प्रतिशत या तैंतीस प्रतिशत। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, गाय की खीस में लगभग सत्रह प्रतिशत प्रोटीन पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जुगाली करने वाले पशुओं में दांतों की संख्या कितनी होती है? ऑप्शन है बत्तीस, तीस, चौंतीस या छत्तीस। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, जुगाली करने वाले पशुओं में दांतों की संख्या बत्तीस होती है। और दोस्तों सामान्यतः जो जुगाली करते हैं उन पशुओं में भेड़, बकरी, गाय और भैंस आती है। और इनका मैंने दांतों का आपको पहले भी बताया, लेकिन इससे प्रश्न घुमा कर आ जाता है ना कि जुगाली करने वाले पशुओं में दांतों की संख्या कितनी होती है, तो आपको राइट आंसर बत्तीस दांत करने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पशुओं में रेबीज रोग को अन्य किस नाम से भी जाना जाता है? ऑप्शन है कालाजार रोग, हाइड्रोफोबिया, मोलोफोबिया या खरपोक्स। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, रेबीज रोग को हाइड्रोफोबिया के नाम से भी जाना जाता है और दोस्तों इसे ही जल भित्ति के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पशुओं की थकान दूर करने के बाद सर्दी से बचाव के लिए प्रौढ़ पशुओं को एल्कोहल की मात्रा दी जाती है। ऑप्शन है पाँच सौ एम एल, चार सौ एम एल, तीन सौ एम एल या दो सौ एम एल। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, एल्कोहल की मात्रा पाँच सौ एम एल दी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भेड़ के शीसन के चारों ओर से बालों को हटाने की विधि क्या कहलाती है? ऑप्शन है रिगिंग, फ्लिक्स, डबिंग या डॉकिंग। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, भेड़ के शीसन के चारों ओर से बालों को हटाने की विधि रिगिंग कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे मिल्कमैन ऑफ इंडिया कहते हैं? ऑप्शन है M S Swaminathan, Lucius Moribo, Verghese Kurien या पेब्लो नेरुला। तो इसका राइट आंसर होगा option number C, Verghese Kurien को मिल्कमैन ऑफ इंडिया कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड की स्थापना कब हुई? ऑप्शन है उन्नीस सौ पैंसठ, उन्नीस सौ सत्तर, उन्नीस सौ पचास या उन्नीस सौ सतहत्तर। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड की स्थापना उन्नीस सौ पैंसठ में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रजत क्रांति निम्नलिखित में से किसके उत्पादन से संबंधित है? ऑप्शन है ऊन उत्पादन से, अंडा उत्पादन से, आलू उत्पादन से या मछली उत्पादन से। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, रजत क्रांति, सॉरी इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, रजत क्रांति वो अंडा उत्पादन से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से दूध उत्पादन में सर्वाधिक योगदान किस पशु का है? ऑप्शन है भैंस, गाय, ऊंट या बकरी। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, सर्वाधिक दूध उत्पादन में जो योगदान वो भैंस का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से भेड़ की विदेशी नस्ल कौन सी है? ऑप्शन है रेम्बोलेट, काराकुल, मेरिनो या उपरोक्त सभी। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, ये सभी ही भेड़ की विदेशी नस्लें हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस बकरी की नस्ल को सिटी गोट के नाम से भी जाना जाता है? ऑप्शन है बर्बरी, टोगनबर्ग, सानेन या अंगोरा। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, बर्बरी नस्ल की बकरी को सिटी गोट के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस लोक देवता को ऊंट के देवता के रूप में भी जाना जाता है? ऑप्शन है तेजाजी, देवनारायण जी, पाबूजी या झुंझार जी। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, पाबूजी को ऊँटों के देवता के रूप में भी जाना जाता है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, और आपको कमेंट करके ज़रूर बताना है कि आपको वीडियो कैसी लगी है। और दोस्तों आप सभी को टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लेना है, वहाँ पर जो भी पशु परिचर भर्ती संबंधित नोट्स या फिर जो भी इम्पोर्टेंट फैक्ट्स है वो मैं आपको अवेलेबल करवा रहा हूँ, तो आप टेलीग्राम ज्वाइन करके उनका अध्ययन भी कर सकते हैं। बाकी दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले ताकि आपको आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।